Hello friend, welcome to back another video. दोस्तों, आप सभी के लिए एक और जो न्यू रिक्वायरमेंट वैकेंसीज निकल के आई है, Indian army की जो वैकेंसी निकल के आई, बिल्कुल साठ साल की परमानेंट वैकेंसी निकल के आई। जो वैकेंसी निकल के आई Indian army की तरफ से, यानी कि जो मराठा रेजिमेंट जो सेंटर है, जो Maratha light infantry centre जो रेजिमेंट सेंटर है, जो बेलगांव की तरफ से रिक्वायरमेंट वैकेंसी निकल के आई, जो मराठा रेजिमेंट के अंदर बेलगांव की तरफ से वैकेंसी निकल के आई। इसमें जो टेंथ पास कैंडिडेट है, ट्वेल्थ पास कैंडिडेट है, वो कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकता है। जो वैकेंसीज निकली हैं कुक के पदों पे, बार्बर स्टेनोग्राफर के पदों पे जो वैकेंसीज निकल के आई है, ऑल इंडिया कैंडिडेट, चाहे वो मेल कैंडिडेट हो चाहे फीमेल कैंडिडेट हो, बिल्कुल ऑफलाइन तरीके से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। कोई भी आपको निःशुल्क भर्ती रहने वाले, कोई भी आपको पे वगैरह नहीं करने हैं। यहाँ पे देख सकते हो Indian army की ग्रुप सी वैकेंसी निकल के आई। अप्लाई डेट क्या रहने वाली है दोस्तों, सिलेक्शन प्रोसेस क्या है, सिलेबस कौन कौन सा आने वाला है, डॉक्यूमेंट्स क्या हैं, यानी कि कंप्लीट प्रोसेस आपको बताने वाले, ए टू जेड आपको जो जानकारी है इसके अंदर वीडियो के अंदर प्रोवाइड करने वाले हैं। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताना। किसी भाई को कोई भी जानकारी चाहिए भर्ती से रिलेटिव, एडमिट कार्ड से रिलेटिव, यानी कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके बताना। तो दोस्तों बात कर लेते हैं जो मराठा इन्फेंट्री जो रेजिमेंट सेंटर की तरफ से, यानी कि कुछ दिनों के बाद जो वैकेंसी निकल के आई हैं, बहुत दिनों के बाद वैकेंसी निकल के आई, तो ऐसा मौका आपसे हाथों से नहीं जाना चाहिए। तो इस फॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट हैं वो अप्लाई करें। तो सबसे पहले आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। नीचे Telegram link आर जे अठारह अलार्म मिलो उसे जरूर ज्वाइन करना। साइड में बेल आइकन है उसे प्रेस जरूर कर देना। फाइनली किसी भाई को कोई भी जानकारी चाहिए भर्ती से रिलेटिव, एडमिट कार्ड से रिलेटिव, ज्वाइनिंग लेटर से रिलेटिव, पल पल का अपडेट पाना है ऑल इंडिया और वैकेंसीज का, तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना और टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करना। तो चलते हैं दोस्तों आज का जो ऑफिशियल अपडेट लेके आए हैं, जो मराठा जो रेजिमेंट सेंटर है उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर आपको लेके चलते हैं। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों अच्छी तरह से जो फॉर्म की लास्ट डेट रहने वाली है तीस सितंबर फॉर्म की लास्ट डेट रहने वाली है। जो वैकेंसी निकल के आई the Maratha light infantry centre regiment centre Belgaum की तरफ से जो वैकेंसी निकल के आई, मराठा रेजिमेंट सेंटर जो केंद्र बेलगांव है उसकी तरफ से जो कुक के पदों पे, बार्बर व स्टेनोग्राफर के पदों पे वैकेंसी निकल के आई, बिल्कुल यानी कि साठ साल की जो वैकेंसी निकल के आई है, परमानेंट वैकेंसी रहने वाली है। कोई भी आपकी सुविधा वाली वैकेंसी नहीं है, परमानेंट वैकेंसी है। साठ साल तक आपको यहाँ पे जॉब करना है। ड्रेस वगैरह वर्दी वगैरह भी आपको मिलने वाली है अच्छी खासी, यानी कि जो पेमेंट आपको मिलने वाली है। बहुत बड़ी वैकेंसी निकल के आई है। यहाँ पे जो मेल कैंडिडेट हैं, चाहे वो फीमेल कैंडिडेट है, दोनों कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। योग्यता देख सकते हो यहाँ पे दसवीं पास, बारहवीं पास कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करना है। बिल्कुल आपको यानी निःशुल्क भर्ती रहने वाली ऑफलाइन तरीके से आपको फॉर्म को अप्लाई करना है। यहाँ पे देख सकते हो जो वैकेंसीज जो बार्बर के पदों पे वैकेंसीज है, आई एज लिमिट अठारह से पच्चीस ईयर के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। अठारह हज़ार से छप्पन हज़ार नौ सौ यानी कि लेवल फर्स्ट का पेमेंट आपको मिलने वाला है। दसवीं पास तथा जो बार्बर ट्रेड का यानी कि एक्सपीरियंस, बार्बर ट्रेड का एक्सपीरियंस आपके पास होना ज़रूरी है। जो कुक के पदों पर वैकेंसी निकली है, अठारह से पच्चीस ईयर के कैंडिडेट फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लेवल फर्स्ट का पेमेंट मिलने वाला उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ इसका पेमेंट मिलने वाला, अच्छा खासा पेमेंट मिलने वाला है। दसवीं पास प्लस जो यानी कि आपके पास कुक का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। यहाँ पे देख सकते हो स्टेनोग्राफर सेकंड की जो वैकेंसी है, इसमें पच्चीस हज़ार पाँच सौ से इक्यासी हज़ार सौ यानी कि इसका पेमेंट रहने वाला। बारहवीं पास तथा अंग्रेजी स्टेनोग्राफी व अस्सी पद जो प्रति मिनट टाइपिंग कंप्यूटर का ज्ञान आपको होना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों जो एज लिमिट है, एज लिमिट देख सकते हो यहाँ पे तीस सितंबर के अनुसार आपकी जो एज लिमिट है वो कैलकुलेट की जाएगी, यानी कि उसके अनुसार आपकी जो एज लिमिट है वो इसके बीच में होनी चाहिए। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों जो आवेदन शुल्क है, आवेदन शुल्क देख सकते हो आपको जो पचास रुपये का जो पोस्ट ऑर्डर है, यानी कि जो डी डी है पचास रुपये की या भारतीय पोस्ट ऑर्डर है, आपको पचास रुपये का डाकघर से लगाना है, जो आपको किसके फेवर में भेजना है। The commandant the Maratha light infantry जो रेजिमेंट सेंटर है बेलगांव के पक्ष में आपको देना होगा, बेलगांव में। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों जो डिटेल वगैरह सभी जो बैंक ड्राफ्ट वगैरह नाम, पद का नाम, पता वगैरह उस पर लिखा हुआ होना चाहिए। आपको सभी जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसको फिलिप करके जो इसके आवेदन पता है यहाँ पे देख सकते हो तीस नौ को उससे पहले पहले आपको भेजना है। द प्रीडिंग ऑफिसर सिविलियन जो district requirement application security board the Maratha light infantry regiment centre Belgaum, यहाँ पे कर्नाटका में आपको फॉर्म को भेजना है, जो व्यक्तिगत रूप से या डाक के माध्यम से पहुँचाया जाए। उस डाक के माध्यम से आपको पहुँचाना है वहाँ पे। जो सात फॉर्म के जो डॉक्यूमेंट्स लगवाने हैं, जो फॉर्म के साथ जो डॉक्यूमेंट्स आपको अटेस्टेड करने हैं, टेंथ की मार्कशीट है फर्स्ट नंबर पे देख सकते हो, ट्वेल्थ की मार्कशीट है, आधार कार्ड है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है। और यहाँ पे देख सकते हो जो पचास रुपये का जो बैंक ड्राफ्ट पोस्ट ऑर्डर है, अनुभव यानी कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है, और साथ एक स्वयं का पता लिखा है, यानी कि पच्चीस सौ रुपये की आपको सेल्फ एड्रेस वाला लिफाफे पे पच्चीस सौ रुपये की डाक टिकट लगा के आपको साथ भेजना है। जो ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है, ई एक्स यानी एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट है, वो कैंडिडेट को यानी कि उसका जो प्रतिलिपि आपको यानी कि जीरो के साथ भेजनी है। आधार कार्ड आपको भेजना है, आधार कार्ड पैन कार्ड आपको साथ में भेजना है। यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों, जो एडवर्टाइजमेंट नंबर यानी कि जो एप्लीकेशन फॉर्म भरेंगे तब आपको ये चाहिए। रेफर जो न्यूज़पेपर में यानी कि एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ वहाँ डालनी है। एडवर्टाइजमेंट नंबर यहाँ पे देख सकते हो जो पब्लिश हुआ है नौ नौ दो हज़ार तेईस, वहाँ पे आपको डिटेल वगैरह देनी है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसमें देख सकते हो आपको यानी कि बिल्कुल साठ साल की परमानेंट वैकेंसी रहने वाले। क्या है कि ऐसी वैकेंसीज को बहुत से कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई नहीं करते, तो सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को ज़्यादा से ज़्यादा अप्लाई करें। इसमें बात कर लेते हैं दोस्तों जो अप्लाई डेट यानी कि फॉर्म इसके जो स्टार्ट हो चुके हैं। फॉर्म यानी कि कल से आप आवेदन कर सकते हैं। फॉर्म यानी कि एम्प्लॉयमेंट जो न्यूज़पेपर में जो वैकेंसीज आ चुके हैं और लास्ट डेट देख सकते हो तीस सितंबर रहने वाली है, तो सभी कैंडिडेट इस फॉर्म को अप्लाई करें। और बात कर लेते हैं दोस्तों इसमें सिलेक्शन प्रोसेस की। सिलेक्शन प्रोसेस सबसे पहले आपका एडमिट कार्ड आने वाला है, जो कैंडिडेट शॉर्ट लिस्ट होंगे उसका एडमिट कार्ड आएगा। एडमिट कार्ड आने के बाद आपका जो एग्ज़ाम कनेक्ट करवाया जाएगा। एग्ज़ाम कनेक्ट करवाने के बाद आपका जो डॉक्यूमेंट यानी जो कैंडिडेट जो एग्ज़ाम में पास होते हैं उनको स्किल टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। जो कैंडिडेट बार्बर से बार्बर का कार्य करवाया जाएगा, जो कैंडिडेट कुक से कुक का, जो कैंडिडेट स्टेनोग्राफर से उसे स्टेनोग्राफर का काम करवाया जाएगा। जो कैंडिडेट उसमें क्वालिफाई होते हैं उसको फाइनली आपको एक लिस्ट लगने वाली है। लिस्ट के बाद जिस कैंडिडेट का नाम आता है उसका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, उसके बाद आपका मेडिकल, मेडिकल के बाद आपका जो फाइनल लिस्ट आती है उसमें कैंडिडेट को ज्वाइनिंग मिल जाएगा। इस प्रकार से इसमें सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है। सिलेबस इसमें जो मैथ है, रीजनिंग है, जनरल अवेयरनेस है, जीके है, ये इसका यानी कि सिलेबस आने वाला है। इसमें दो घंटे का आपको पेपर मिलने वाला है, एक पॉइंट फोर नेगेटिव मार्किंग मिलने वाली है, मात्र आपका दो घंटे का पेपर आने वाला है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसमें पूरी डिटेल वगैरह यानी देख सकते हो, इस प्रकार से इसमें सिलेक्शन प्रोसेस वगैरह रहने वाली है। किसी भाई को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन चाहिए, फॉर्म चाहिए तो मेरे पर्सनल व्हाट्सअप नंबर है eight zero five eight one zero nine one five one पे आप मुझे कॉन्टैक्ट मैसेज वगैरह कर सकते हैं। मैं उसके बारे में आपको जो जानकारी है प्रोवाइड कर दूंगा। थैंक यू दोस्तों, लव यू गाइज, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। जिस भाई ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कर ले, बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। फ्यूचर में जब भी कोई अपडेट होगा सबसे पहले सबसे फास्टली आप अपडेट पा सकेंगे। थैंक यू दोस्तों, लव यू गाइज, वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।